तूट गया गौतम गंभीर के सबर का बान, तीसरे वंडे से चबालिस घंटे पहले नई पिलिंग लेवन का एलान, देखते रहे गए अयर और व्राट, अब तब ही मचाएंगे रिशब पंत और रियान पराग, बदले की आग में धदक रही भारत की पूरी टीम, दौपर ल बलती की वज़े से सब कुछ हो गया बरबाद, अब इन खिलाडियों को रोहित कभी नहीं दिंगे मौका, ड्रेसिंग रूम में मूँ छुपा कर बैट जाओ, बल्ले बाजी तुमसे नहीं हो पाएगी, क्यार राहुल तुमको मौका नहीं मिल पाएगा, शर्म से ढूब मर श्रे शयर और दुबे, तुमसे भी नहीं हो पाएगा, रिंकु जैसे तोप को बाहर बिठाया गया, रियान पराग को नहीं खिलाया गया, जिनको मौका मिला उनोंने टीम की नईयर डुबाने में कोई कसर नहीं छोड़ी, जी हाँ दोस्तों, तीसरे वंडे महा मुकाबले के लिए BCCI और रोई शर्मा ने श्री लंका के खिलाफ भारतिये टीम में 2-3 महतपोर बदलाफ करते हुए सभी को चौका दिया है, जी हाँ दोस्तों, कप्तान रोई शर्मा ने तीसरे वंडे मुकाबले के लिए भारतिये टीम में ऐसे ऐसे 2-3 भुके शेरो की एंटरी कर जिसे देखका श्री लंका की टीम के पसीने चूटने लगे हैं, जिन ख्लाडियों ने टी-20 में श्री लंका की धजियां उडाएं थी, अब गौतम गंबीर उन्ही भारतिये शेरो को वंडे में भी उतारने वाले हैं, जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम तीसरे वं जतरीन कप्तान मानते हैं, तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि किर्किट से रिलेटिड अपडेट सबसे पहले इसी चैनल पर ही दी जाती है, साथ में ये भी बताएंगे, तीसरे वंडे कप खेला जाएगा, और कितने बज़ तीस मिनट पर शुरू होगा, तो दोस्तों इनी सभी को ध्यान में रखते हुए कप्तान रोई शर्मा ने भार्तिय टीम में चार चौक आने वाले बदलाफ करते हुए भार्तिय टीम घोशित की है, अब बात करें, श्री लंका को बुरी तरह से कुचलने के लिए भार्तिय कप्तान रोई शर्मा ने किन किन भूके शेरो को टीम में शामल किया है, सबसे पहले ओपनिंग जोडी की बात करें, तो ओपनिंग बल्लिबाजी के तौर पर खतरनाक बल्लिबास रोई शर्मा के साथ शुमन गिल टीम इंडिया की तरफ से पारी की शुरूआत करने के लेकिन जैसे ही वो आउट हुए भारत की पारी ताश्य पत्तों की तरह बिखर गई इससे अंदाजा हो जाता है कि रोई शर्मा टीम इंडिया की जीत में कितना बड़ा रोल निभाने वाले हैं वही नमबर दो पर हमें युवा बलिबाज शुमन गिल खिलते हुए नजर जिसमें गौतम गंबीर और रोई शर्मा दोनों नाराव नजर आये थे लेकिन वो टीम के उपकप्टान भी हैं ऐसे में रोई शर्मा ने अभी भी शुमन गिल पर भरोसा दिखाया है और तीसरे वंडे में एक बार फिर वो गिल के साथ ओपनिंग करने वाले हैं तीसरे न वंडे मैच में भी व्राट कोली केवल 14 रन बना कर पवेलियन लोड गए उन्होंने शुरुआ तो शांदार की थी लेकिन उनकी एक गलती टीम इंडिया की डाउन फॉल का कारण बन गई जिससे व्राट कोली भी काफी उदास नजर आये थे ऐसे में अब तीसरे वंडे में जपरोई शर्मा ने अपने सबसे बड़े हतियार पर दोबारा भरोसा जताया ऐसे में दोस्तों व्राट कोली चाहेंगे कि तीसरे मकाबले में वो फिर से शतक जड़कर किर्किट फैंस को काफी उतसाहित करें तो दोस्तों ऐसे में चौते नमबर पर अनुभवी खलाडी क ग्यार राहुल को मौका मिला है जो दूसरे वंडे में भारत की हार के सबसे बड़े विलन है ये तो पिछले मैच में खाता भी नहीं खोल पाए थे जिसके बाद लग रहा है ये राहुल को तो टीम से धक्के मार कर निकाल दिया जाएगा आकर हो भी क्यों ना उनकी वज़ उसे पर खरा उतरे और टीम इंडिया को तीसरे वंडे में किसी भी कीमत पर जीत दिलाए इसके बार नमबर पांच पर बहतरीन मौका मिला है लेफ्ट हैंड बलेबाज रिशाप पंत को टी-20 वर्ल्ड कप होया श्री लंका के खिलाफ टी-20 स्रीज सभी महा मुकाबलों में टीम के लिए अच्छा प्रदर्शन करके दिया है हाला कि दोस्तों रिशाप पंत ने अपने उभरते हुए करियर में सिर्फ 29 वंडे मुकाबले खेले हैं जिस दौरान रिशाप पंत ने शांदार स्ट्राइक रेट से 105 से टोटल 862 रन ही बनाए इसलिए दोस्तों ने पसंद नहीं आया श्रेश एयर पहले और दूसरे दोनों वंडे मैचों में टीम को मुसीबत में छोड़कर आउट हुए थे ऐसे में रिशाप पंत को टीम में लाने के लिए श्रेश एयर को बाहर का रास्ता देखना पड़ा है तो वहीं छटे नंबर पर कप्तान रोई श का नजारा पेश किया था क्योंकि दोस्तों रियान पराग भारती टीम का उभरता हुआ सितारा बन चुके हैं जहां वे टीम इंडिया के लिए अभी तक कोई वंडे महा मुकाबला भी नहीं खेले लेकिन हैट कोश गौतम गंबीर और कप्तान रोई शर्मा ने उनके उपर काफी भरोसा जताया है क्योंकि रियान पराग अपने घातक बले बाजी और खतर नाग गेन बाजी से काफी पिरवावित रहते हैं इसलिए दोस्तों रियान पराग को तीसरे वंडे में जल्वा दिखाने का मौका मिला है नमबर साथ पर दूसरे वंडे के लिए और अक्सर पटेल को मौका मिला है जहां अक्सर पटेल ने पिछले मैश में भी 44 रनों की ताबर तोड पारी खेली ऐसा लगता था कि वे टीम इंडिया को जरूर जीत दिलाएंगे लेकिन वो भी अपने सीनियर खिलाडियों के जैसे गलती कर बैठे लेकिन गेन बाजी और बले बाज दोनों में उनका योगदान भरपूर था ऐसे में उन्हें टीम से बाहर निकालने का सवाल ही पैदा नहीं होता तो वही नमबर आट पर वाशिंग्टन सुन्दर खेलते हुए नदर आएंगे भले ही पिछले मैश में केवल 15 रन बनाकर आउट हो गए थे लेकिन बालिंग म इस मैच में अपने दोनों खुंकार और लाउंडर के साथ उतरने वाले हैं जबकि नमबर नौ पर कप्तान रोई शर्मा एक बार फिर से कुल्दीप यादफ पर भरोसा दिखाने वाले हैं जहां कुल्दीप यादफ की फिरकी टीम इंडिया के बहुत काम आई थी ऐसे में कुल्दीप रोई शर्मा के सबसे बड़े हतियार बन चुकी हैं तो वहीं इसके बाद नमबर दस पर दूसरे वंड़े के लिए धासू तेजगे इनबाद मौमद शिराज होंगे क्योंकि दोस्तों मौमद शिराज भी टीम इंडिया के लिए काफी वंड़े मुकाबले खेल चुकी हैं जिस्ते दोस्तों मौमद शिराज के उपर भी काफी जिम्मेदारी होने वाली है कि वे दूसरे वंड़े की गलती को सुधारे और श्री लंका पर अपनी कातिलाना गेनबादी से धावा बोले तो वहीं अंत में नमबा ग्यारा पर तीसरे वंड़े के लिए हरशदीब सेन को मौका मिला है जहां दोस्तों आपको तो पता ही होगा कात तक से इस गेनबाद अरशदीब सेन्थी 20 और वंड़े दोनों फॉर्मेट में काफी बहत रेंग गेनबाद ही करते हैं ऐसे में उन्हें टीम से बहार निकालने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता लेकिन दोस्तों अब आपको क्या लगता है इस प्लेंग 11 में कौन से बदलाव होने चाहिए कैसे लगी आपको ये वंड़े की खतरनाक प्लेंग 11 क्या टीम इंडिया ये तीसरा वंड़े मुकाबला जीत पाएगी अपनी राइड नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं